मौध्याव आज अंतराश्टी महिला दिवस के आउसर पर हमें अपनी बात को रखने का मौका मिल रहा है मैं इसके लिए आभार ब्यक्त करती हूँ और साथी साथ अपने विपस्ट साथियों को ये भी कहना चाहूंगी कि साल में एक दिन यदि महिलाओं को मिलता है और इस लोग सबा अजिर जी ने यदि हम महिलाओं के नाम पर एक दिन दिया है उसके चर्चा करना चाहते हैं तो हमारे विपस्ट को उसका सहीयोग करना चाहिए ना कि महिलाओं के हग और अधिकार को चीनने के लिए यहां पर खड़े हो करके नारेबाजी करने का काथ पर नहीं करूंगी, लेकिन आज महिलाओं के साथ जो वास्तों में हो रहा है, मैं उस पे चर्चा जरूर करना चाहूंगी, क्योंकि वो जो महिलाओं के साथ हो रहा है, वो कही न कहीं बिपस्ट के द्वारा उनकी जो बढ़ावा दिया जाता है, महोदेर इतिहास गवा है, आज आदी से लेकर के आज सक, प्रतेख छेत्र में महिलाओं ने अपनी हिस्सेदारी निभाई है, और हिस्सेदारी ही नहीं बल्कि अपने कर्टव्यों को बखुवी निभाने का काम किया है, यदि महिला घर को देखती है तो परिवार को और बच्चे को आख्ये से परवरिष करने का और घर को देखने का कारी करती है, तामकाजी महिला के रूप में घर से बाहर निकलती है, ये राजनेतिक के रूप म घर से बाहर निकलती है तो उसको भी बखुवी निभाने का काम करती है लेकिन फिर भी ना जाने क्यों हमारा समाज महिलाओं को वो सम्मान नहीं देना चाहती है जिसकी वो हगदार है एज़ेश की रास्तिपती, एज़ेश की प्रधान मंत्री यहां तकी लोगसभा अध्यक्ष भी महिला रह चुकी है लेकिन आज कही न कही हमारा अधिकार और हक हम से दूर है हम यदि अन्य छेत्रों की भी बात करें चाहे कल्पना चावला की बात करें या फिर सुनीता विल्यम की बात करें जिन्होंने आंत्रिक्ष में उड़ाने भरी या हम संतोस यादों की बात करें जो तीन बार हिमाले को नापती हैं ऐसी एक नहीं आज की तारिक में हजारों ऐसा हमारी महिलाओं का कार्य देखने को मिलेगा लेकिन सिर्वी महिलाओं को सारीरिक और बौधिक रूप से कमजोर माना जाता है पहले भी माना जाता था और आज भी जबकि अगर महिलाएं कमजोर होती तो आज सिख्षा का अधिकार हम सब को दिलाने के लिए माता साबिती बाई सुले ने जो लड़ाई लड़ी और उस लड़ाई को लड़कर के हम सब को सिख्षा का अधिकार दिलाने का काम किया वो अधिकार हम सब को नहीं दिला पाती यदि वो सारीरिक और मानसिक रूप से कमजोर होती यदि महिलाय कमजोर होती तो वो रानी की लक्षमी नहीं होती यदि महिलाय कमजोर होती तो वो दुरगा, चंडी और काली नहीं होती आज यदि हमें सक्टी की जरत होती है, साहस की जरत होती है तो हम मा काली, मा दुरगा, मा चंडी के नाम का जाप करते हैं आज हमें सिख्षा की जुरत होती है तो हम मा सरस्थपी के नाम को लेते हैं और मा सरस्थपी के पूजा करते हैं आखिर वो भी तो महिला ही थी तो समय समय पर महिलाओं ने अपने आप अपनी ताकत को दिखाया है और आज समाज को भी उस ताकत को देखना और पहचानना होगा किसी भी वेद या पुरान में नहीं लिखा है कि महिलाओं को बराबर का हक अधिकार ना दिया जाए लेकिन हमारा समाज कहीं न कहीं आज जिन वेदों और पुरानों को मानता है उनकी भी अंदेखी करने का काम करता है और महिलाओं को पीछे रखने का काम करता है तथादत भगवान बुद्धिने भी महिला और पुरूष को चारीरिक मानसी जों आध्यातमेक रूप से बराबरी का दर्जा देने का काम किया था और उसी कड़ी में यदि हम सनातन की भी बात करते हैं तो गौरी पार्वती द्वारी संकर की बात करें तीता राम की बात करें या राधे कृष्णी की बात करें हर जगे महिलाओं को ही बढ़ावा दिया गया लेकिन आज वो इस समाज को सिवकार नहीं है महोदया लोग कहते हैं महिलाओं कमजोर होती है यदि महिलाओं कमजोर होती तो महिलाओं के द्वारा पुरुस की जो उत्पत्ती होती है वो उत्पत्ती का अधिकार महिलाओं को नहीं बल्कि पुरुष को दिया गया होता आज महिलाएं जननी हैं और उसी जननी को कमजोर का दर्जा दिया जा रहा है बेटियों को पढ़ाने के लिए रोका जाता है आज हमारी सरकार चाहे प्रदेश में हो उत्प्रदेश में चाहे भारत में आदर्णी मोदी जी के नेटितों में जिस तरह से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ या मिसंसक्ती जैसे कारियों के यो अधियानों के माध्यम से महिलाओं को बच्चियों को आगे बढ़ाने का कारे किया जा रहा है चाहे महिलाओं के मान सम्मान की बात यदि हम करें तो सुचाले के सुच्छ भारत अधियान के तहट एज़द भर देने का काम किया गया हूँ या तमान ऐसे योजनाओं के माध्यम से यदि आज हमारी सरकार महिलाओं को आगे ले जाने का काम को रही है महोदिया में समय को होंगी एक ही दिन मिला है भले ही तीन घंटे के वज़ाए शे घंटे चले लेकिन समय हम सब को मिलना चाहिए महोदया आज हम बेटियों की हालत वो है कहीं हम जन्म से पहले मार दिये जाते हैं तो कहीं जन्म के बाद